है लो एवरीबड़ी वेलकम टू यूनिट थी आफ क्लास टू मैथामेटिक्स हाव मच कैन यू कैरी आग जो यूनिटम पढ़ने वाले है उसका नाम क्या है इसका मतलब होता है आप कितनी सारी चीजे ले जा सकते हो कैरी का मतलब होता किस चीछ को लेके जाना दक्लेवर डॉंकी पहली बार मैंने सुना डॉंकी और कैसा है टॉंकी को नाम का एक लड़का है उसके पास में क्या है donkey it carries sex full of salt on its back बिचारा घदा बोस्ड होता है पूरा का पूरा नमक का बोरा लेके जाता है अब देखो क्या होता है on the way to the market they cross a river नदी पार करके जाना पड़ता है one day while crossing the river the donkey slipped and fell into the river एक दिन वो डॉंकी घदा जब उसके उपर बोरे लदे थे कहां पे चला गया नदी में गिर गया अब जब वो नदी में गिर जाता है तो क्या होता है नमक है ध्यान रखना क्या लदा है नमक नमक में अगर पानी आ जाता है तो नमक गुल जाएगा की नहीं गुल जाएगा वही हुआ when it got up the sex felt very light light का मतलब यहां पे प्रकास नहीं हलका यहां पे light का इतने भारी थे अब वो ही बोरे उसको कैसे लगने लगे हलके लगने लगे guess why the salt felt lighter बता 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 क्यों lighter लगे क्योंकि पानी में घुल गए the donkey was very happy this also gave it an idea अब उसको एक idea लगया जब भी बोले बजन लेके जाओ पानी में कुछ जाओ next day while crossing the river the clever donkey decided to take a dip dip का मतलब होता डुपकी dip का मतलब यहाँ पर क्या निकल रहा डुपकी फिर वो कूद गया पानी में उनने का फिर पूरा नमक हो गया light this time संदेश understand the donkey's trick अब संदेश समझ गया बोले घदा मेरे साथ में चाल केलता है जान बूच के पानी में गिरता है next day संदेश put sex of woolen cloth अब बोरे में उसने क्या भर दिये woolen cloth woolen cloth का मतलब होता है उनी कपड़े उन में अगर पानी लगाऊंगे तो और भारी हो जाएगा नमक को पानी लगाऊंगे तो हलका होगा उन को पानी लगाऊंगे आपने दिखा होगा ना जब कपड़ों में पानी आता तो कितना बजन हो जाता बस अब उसने क्या किया नमक की जगा उनी कपड़े लिख दिये now when what happened to the donkey when it dipped in the river अब क्या होगा भाई अब उसका बजन और बढ़ जाएगा वो घदा क्लेवर नहीं घदा ही बन जाएगा समझे ना लेसन क्या हुआ donkey था salt लेके जाता था river में जाता तो हलका हो जाता woolen cloth लेके गए तो बजन बढ़ गया राजू wants to write seesaw यह राजू है seesaw उपर नीचे उपर नीचे करना चाहता है अब अकिला तो कर नहीं सकता उसको क्या चीए फ्रेंड चीए राजू comes to help कौन आ गई राणी राणी comes to help राजू राजू की मदद करने कौन आ गई राणी but still राजू cannot write it कारण बताऊं दोनों का बजन में बड़ा अंतर है समान समान बजन रहेगा तो उपर नीचे होगा नहीं है तो नहीं होगा can you tell why आप बताओ क्या correct answer है राजू heavier है की lighter है यह बताओ राजू नीचे है ना जो नीचे रहता है वो भारी रहता है नीचे रहता वो क्या रहता भारी तो राजू क्या बन गया heavier और राणी बन गई lighter राजू भारी है तो राजू बन जाएगा heavier than राणी lighter नहीं है वो नीचे है ना तो heavier उपर गया तो lighter नीचे है तो heavier तो राजू देखाऊगा ना नीचे है मतलब बजन, उपर है मतलब कम, असलम, रानी के बाद अब कौन आ गया, असलम भाई, असलम भाई, कम्स टू हेल्प, लुक एट दे पिक्चर, अब देखो, यह दोनों चले गए, नीचे और यह आ गया उपर, मतलब यह दोनों क्या हो गया, और राजू क्या हो गया, लाइटर, can you tell why the seesaw turns this way, अब राजू ऊपर आ गया, मतलब ना राजू is, लाइटर, पहले नीचे था, तो लाइटर अब उपर चला गया, तो क्या हो गया, लाइटर, I have an idea, राजू दिमाग लगाता है बोलता है मेरे पास में एक आइडिया है लेट मी कीप माइ बैग विट मी अब उसने अपना बैग ले आया ये बताओ बैग का भी बजन उसका भी बजन अब सेम सेम हो गया की नहीं हो गया अब दोनों बराबर हो गए heavier और lighter बोलो heavier अरे बोलो ना भारी heavier मतलब भारी lighter मतलब हलका lighter मतलब हलका heavier मतलब भारी which of the two things will make the seesaw go down down मतलब नीचे लाना है नीचे लाना है मतलब भारी चीज को रख दो यहाँ पर ठीक है आगे देखो मैं बताता हूँ draw a line to match the heavier one यह घड़े को रख दो कहाँ पर यहाँ पर heavier है यहाँ पर रख दो काम हो जाएगा फिर देखो यह उठा है ना यहाँ से यहाँ पर ले जाके इसको रख दो यह बैठ जाएगा भारी चीज है ना रख दो यह दोनों में से कौन सा बारी है ये वाला इसको ले जाके जो उपर उठा है वहाँ पे रख दो काम हो जाएगा कलर दा वन विच इस लाइटर लाइटर मतलब हलका इन सब में सबसे हलका क्या होने वाला है आप बताओ सेंचूरी ये जोमेट्री बॉक्स सबसे हलका होगा की स्कूल बैग की फुटबॉल की टैनिस बॉल मेरे हिसाब से सबसे हलका होगा जोमेट्री बॉक्स तो इसको कर देना कलर आगे देखो आगे देखो आगे देखो शोटू मंकी एंड़ कैरट्स चिक्की और मिक्की रैबिट सो आ बैग इट हैस कैरट्स चिक्की और मिक्की जो है रैबिट है उनको क्या दिख गया कैरट्स क्या दिख गया बैग दिखा उसमें क्या है कैरट्स चिक्की और मिक्की स्टार्टेड फाइटिंग अरे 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 लड़ाई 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 नी अरे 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 चोट्टू monkey चिक्की और मिक्की की लड़ाई सुलजाने आते हैं चोट्टू monkey देखो क्या करेंगे we want to share the carrot equally हम दोनों बराबर बाटना चाहते हैं let some carrot are big and some small what we do कुछ बड़ी है बोले कुछ छोटी हम बराबर बाटना चाहते हैं करें तो बोलता मैं तुमारी मदद करता हूँ monkey है दिमाग बाला है देखो क्या करता है चोटू monkey brought something to help them क्या लेके आगया वो कुछ लेके आया क्या लेके आया आगे बताता हूँ guess and tell what चोटू monkey used to help चिकी मिकी draw the picture of the monkey in hand यह देखो ना देखो ना देखो देखो यहाँ पे देखो वो क्या लेके आया कुछ दिखरा क्या है यह कटर है यह क्या है कटर है जिससे काट के वो बराबर कर देगा your parent buy carrot for the family आपके परिवार वाले ने क्या लेके आया carrot लेके आया how much do you buy one time एक बार में कितना लेके आऊंगे जादा नहीं एक किलो दो किलो तो वन किलो टू किलो वन किलो या टू किलो how does the vegetable seller weight the carrot by balance तराजू को क्या बोलते है balance किससे करता है वो balance तराजू से वो weight करता है how much can simran carry simran कितना सारा सामान carry कर सकती है simran father needs to move to something from store to their house to the kitchen simran के पापा को लेके जाना है और वो उसकी मदद करना चाहती है बताओ simran क्या क्या ले जा सकती है सब चीज ले जा सकती है 5 किलो आटा ले जा सकती है guess which bag simran can carry guess who can carry what simran क्या क्या ले जा सकती है कौन क्या क्या ले जा सकता है अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा मैं बताता हूँ सिमरन क्या क्या ले जा सकती है यह देखते चलना यह थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ मैं पहली बार जूम कर रहा हूँ यह देखना सिमरन क्या क्या ले जा सकती है मैं बता रहा हूँ यह देखो ये सिमरन बोल सकती है कि भाईया में को ना ये दो किलो शुगर, दो किलो ओईल, डाल, गी, टू केजी ओफ कोकिंग ओईल, फाइफ केजी राइस ये सब वो ले जा सकती है मैं लिख दे रहा हूँ, हर फादर है, who can carry what, her father can carry rice, her mother can carry wheat, what younger sister, she can carry गी, यो गी ले जा सकती है can सिमरन carry two things bag together, हाँ वो ले जा सकती है, yes, which one, घी, घी वाले ले जा सकती है, वो दोनो, घी and rice, ये दोनो bag वो एक साथ ले जा सकती है which bag can you carry gas, आपको जो ले जा सकती है, आप बोलना, I can carry a grain of sugar bigger than myself चीटी बोलती है, मैं अपने से बजन से जादा बजन उठा सकती हूँ, क्या क्या उठा सकती हूँ बोले बताओ सबसे पहले ये बताओ, ये dog ball उठा सकता की नी उठा सकता, ये hip hop otomus sugar उठा सकता की नी उठा सकता, ये donkey ये पूरा जो अपना wooden है वो उठा सकता की नी उठा सकता, इतनी सारी sticks, और ये fur को उठा सकता की नी उठा सकता, ये बजन ये लोग carry कर सकते हैं, और यहाँ पर हमार यूनिट 3 भी होती है complete चोटी चोटी यूनिट है जल्दी जल्दी complete हो रही है देखते चलो जो भी दिखकत जाए बताते चलो